जय हिंद दोस्तों, आज हम कवर करेंगे B A 5th Semester History। ठीक है, हिस्ट्री में पेपर 1 है। पेपर का नाम क्या है दोस्तों? नेशनलिज्म इन इंडिया। ठीक है, इसका एग्जाम हुआ है 2023-24 में और जिस स्टूडेंट ने यह पेपर भेजा है उसको बहुत बहुत धन्यवाद। Telegram Group पर आपका जो भी एग्ज़ाम होता है वह Telegram Group पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, पीडीएफ बनाकर भेज सकते हैं या डायरेक्ट पेपर भी भेज सकते हैं। मैं Telegram Group का लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप उसे ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं आपके किसने इसमें पहला प्रश्न पूछा था दोस्तों, वह कौन अंग्रेज था जो दो बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष रहा? तो दोस्तों ऑप्शन नंबर बी इसमें सही था। ठीक है, विलियम वेडरबर्न। ठीक है, विलियम वेडरबर्न भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दो बार अध्यक्ष रह चुके हैं। इसमें दूसरा प्रश्न पूछा था दोस्तों कि दिल्ली भारत की राजधानी बनी वर्ष, तो दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? तो 1911 ईस्वी में। ठीक है, और इसमें ऑप्शन नंबर बी सही था, दूसरे का बी ऑप्शन नंबर सही था। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 3 है दोस्तों। प्रश्न नंबर 3 पूछा था इसमें, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग का प्रथम संयुक्त अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो प्रथम संयुक्त अधिवेशन दोस्तों लखनऊ में हुआ था। ठीक है, तीसरे का ऑप्शन नंबर सी सही था। प्रश्न नंबर 4 पूछा था दोस्तों, कांग्रेस के किस अधिवेशन में नरम दल एवं गरम दल पुनः एकजुट हुए? तो दोस्तों लखनऊ में। ठीक है, लखनऊ में नरम दल एवं गरम दल पुनः एकजुट हुए थे। चौथे का ऑप्शन नंबर ए सही था। प्रश्न नंबर 5 पूछा था दोस्तों, बाल गंगाधर तिलक के अलावा निम्नलिखित में से किसने होम रूल आंदोलन भारत में शुरू किया था? तो दोस्तों एनी बेसेंट थी। ठीक है, एनी बेसेंट होम रूल आंदोलन भारत में शुरू की थी। ठीक है, प्रश्न नंबर 6 इसमें पूछा था दोस्तों, महात्मा गांधी अत्यधिक प्रभावित थे। तो महात्मा गांधी किससे अत्यधिक प्रभावित थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले जी से। प्रश्न नंबर 7 पूछा था, भारतीय राष्ट्रवाद में प्रेस की क्या भूमिका थी? तो भारतीय राष्ट्रवाद में दोस्तों देशभक्ति के संदेशों का प्रसार करना, अन्यायपूर्ण नीतियों की आलोचना करना, ठीक है, दुनियादारी की खबरों से अवगत कराना। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसमें सही था, उपरोक्त सभी। सातवें का ऑप्शन नंबर डी सही था। कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा आपके कितने प्रश्न सही हुए थे। ठीक है, प्रश्न नंबर 8 है दोस्तों, किस कांग्रेस के नेता को शेर ए पंजाब की उपाधि से नवाजा गया था? तो दोस्तों लाला लाजपत राय जी को। ठीक है, लाला लाजपत राय को शेर ए पंजाब की उपाधि से नवाजा गया था। दोस्तों यदि आप 5th सेमेस्टर में इतिहास का पेपर नहीं दिए हैं, यदि आपके कॉलेज में अभी इसका एग्जाम नहीं हुआ है, तो यह प्रश्न पत्र आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान से देखिएगा, आपके कॉलेज में भी इसी तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक है, प्रश्न नंबर 9 है, हिंद स्वराज पुस्तक का लेखक कौन है? तो दोस्तों हिंद स्वराज पुस्तक के लेखक महात्मा गांधी जी हैं। ऑप्शन नंबर डी सही है 9 का।
प्रश्न नंबर 10 है दोस्तों, नेशन राष्ट्र की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? नेशन राष्ट्र की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है दोस्तों? तो यह हुई है लैटिन भाषा से, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी सही है, 10 का ऑप्शन नंबर सी सही है, ध्यान दीजिएगा। प्रश्न नंबर 11 है दोस्तों, किसने कहा था कि भारतीय राष्ट्रवाद तो ब्रिटिश राज की संतति है? यह किसने कहा था? तो आर कुपलैंड जी ने कहा था। 11 का ऑप्शन नंबर बी सही है इसमें। प्रश्न नंबर 12 है दोस्तों, भारत में रेलवे की शुरुआत किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में हुई थी? भारत में रेलवे की शुरुआत दोस्तों लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में हुई थी। 12 का ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न नंबर 13 है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे, ठीक है। 13 का ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रश्न नंबर 14 है दोस्तों, किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भारत के स्वतंत्रता संग्राम का प्रथम युद्ध कहा है? तो यह दोस्तों विनायक दामोदर सावरकर, ठीक है। 14 का ऑप्शन नंबर ए सही था इसमें। प्रश्न नंबर 15 है, किसने कहा था कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह न तो प्रथम न रा-, राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था? यह किसने कहा था? तो 15 का ऑप्शन नंबर सी इसमें सही था दोस्तों, आर सी मजूमदार जी ने कहा था, ठीक है। प्रश्न नंबर 16 है इसमें दोस्तों, निम्न में से कौन न तो कभी ब्रिटिश के द्वारा पकड़ा गया और न ही कभी मारा गया? तो यह कौन थे दोस्तों? तो नाना साहेब थे, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी सही था 16 का। प्रश्न नंबर 17 है, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ था? तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह दोस्तों मेरठ से शुरू हुआ था, ऑप्शन नंबर ए है। 17 का ऑप्शन नंबर ए सही था इसमें। प्रश्न नंबर 18 पूछा था दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? नाना साहेब झांसी थे, ये सही है दोस्तों? जी बिल्कुल गलत है ये। कुंवर सिंह कानपुर से थे, ये भी गलत है। बेगम हजरत महल लखनऊ से थी, ये सही है, ठीक है। 18 का ऑप्शन नंबर सी सही था इसमें। प्रश्न नंबर 19 पूछा था, रानी लक्ष्मीबाई को किस नाम से भी जाना जाता था? तो रानी लक्ष्मीबाई को किस नाम से जाना जाता था? छबीली, मनु और मणि, मणिकर्णिका, ये तीनों के नाम से जाना जाता था, यानी 19 का ऑप्शन नंबर डी इसमें सही था दोस्तों। प्रश्न नंबर 20 पूछा था, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के प्रमुख नेता बहादुर शाह जफर को हडसन ने कहाँ से गिरफ्तार किया था? तो यह दोस्तों हुमायूं के मकबरे से, ठीक है, हुमायूं के मकबरे से बहादुर शाह जफर को हडसन ने गिरफ्तार किया था, ठीक है। 20 का ऑप्शन नंबर बी सही था, ठीक है।
प्रश्न नंबर 21 पूछा था दोस्तों, क्वीन विक्टोरिया की घोषणा किस वर्ष हुई थी? क्वीन विक्टोरिया की घोषणा नवंबर अठारह सौ अंठावन ईस्वी को हुई थी। इक्कीस का ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रश्न नंबर 22 है, मंगल पांडे किस रेजिमेंट के सिपाही थे? तो मंगल पांडे दोस्तों चौंतीसवीं रेजिमेंट के सिपाही थे। 22 का ऑप्शन नंबर बी सही था इसमें। प्रश्न नंबर 23 है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को क्रांति की संज्ञा किसने दी? तो यह क्रांति की संज्ञा बी डी सावरकर ने दी थी। ठीक है, 23 का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर 24 है, महारानी विक्टोरिया की उद्घोषणा से भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन कब समाप्त हुआ? तो यह कंपनी का शासन अठारह सौ अंठावन को समाप्त हो गया था। ठीक है, 24 का ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न नंबर 25 है दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वाधीनता के प्रथम संग्राम का तत्कालीन कारण क्या था? तो तत्कालीन कारण था दोस्तों चर्बी लगे कारतूस। ठीक है, 25 का ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न नंबर 26 है, बैरकपुर में विद्रोह के लिए कौन सा देशभक्त प्रसिद्ध है? तो बैरकपुर में विद्रोह के लिए दोस्तों मंगल पांडे जी, ठीक है, मंगल पांडे जी प्रसिद्ध हैं। 26 का ऑप्शन नंबर डी सही है। प्रश्न नंबर 27 है, तात्या टोपे को कहाँ फांसी दी गई? तात्या टोपे को दोस्तों शिवपुरी में फांसी दी गई थी। ठीक है, 27 का ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रश्न नंबर 28 में है दोस्तों, द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक किसने लिखी? द ग्रेट रिवोल्ट नामक पुस्तक अशोक मेहता जी ने लिखी है। 28 का बी ऑप्शन नंबर सही है। प्रश्न नंबर 29 है, निम्न में से किसने आनंद मठ नामक उपन्यास लिखा? तो आनंद मठ नामक उपन्यास दोस्तों बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। 29 का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर 30 है दोस्तों, अलीगढ़ में एंग्लो ओरिएंट कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? अलीगढ़ में एंग्लो ओरिएंट की स्थापना दोस्तों 1875 में हुई थी। 30 का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर 31 है, अलीगढ़ आंदोलन किसने शुरू किया था? अलीगढ़ आंदोलन दोस्तों सर सैयद अहमद खान ने शुरू किया था। 31 का ऑप्शन नंबर बी सही था। प्रश्न नंबर 32 है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन अठारह सौ पचासी ईस्वी में बम्बई में कहाँ हुआ था? तो बम्बई में दोस्तों गोकुल दास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में। ठीक है, 32 का ऑप्शन नंबर डी सही है।
प्रश्न नंबर तैंतीस है दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संस्थापक कौन था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संस्थापक ए ओ ह्यूम जी थे। ऑप्शन नंबर ए सही है तैंतीस का। प्रश्न नंबर चौंतीस है, इल्बर्ट बिल निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने पेश किया था? तो इल्बर्ट बिल दोस्तों लॉर्ड रिपन ने शुरू किया था, ठीक है। चौंतीस का ऑप्शन नंबर ए सही था। प्रश्न नंबर पैंतीस है, भारत में स्थानीय स्वशासन को प्रोत्साहित करने के लिए कौन उत्तरदायी था? तो भारत में स्थानीय स्वशासन को प्रोत्साहित करने के लिए दोस्तों लॉर्ड रिपन था, ठीक है। पैंतीस का ऑप्शन नंबर डी सही है। प्रश्न नंबर छत्तीस है, भारत का महान वृद्धि व्यक्ति कहा जाता है। भारत का महान वृद्ध व्यक्ति कहा जाता है, किसे कहा जाता है दोस्तों? तो छत्तीस का ऑप्शन नंबर डी सही था इसमें, दादा भाई नौरोजी को भारत का महान वृद्ध व्यक्ति कहा जाता है। प्रश्न नंबर सैंतीस पूछा था इसमें, ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय दादा भाई नौरोजी थे। सैंतीस का ऑप्शन नंबर बी सही है इसमें दोस्तों। प्रश्न नंबर अड़तीस है दोस्तों, गोपाल कृष्ण गोखले का राजनीतिक गुरु कौन था? गोपाल कृष्ण गोखले का राजनीतिक गुरु एम जी रानाडे जी थे, ठीक है। अड़तीस का ऑप्शन नंबर डी सही है। प्रश्न नंबर उनतालीस है दोस्तों, महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु कौन था? महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले जी थे। उनतालीस का ऑप्शन नंबर ए है। प्रश्न नंबर चालीस है दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अग्रदूत था। इन चारों में से दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अग्रदूत था तो भारतीय राष्ट्रीय संघ था, ठीक है। चालीस का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर इकतालीस है, कांग्रेस के उदारवादी नेता कौन थे? तो कांग्रेस के उदारवादी नेता दादा भाई नौरोजी थे, सुरेंद्र नाथ बनर्जी जी थे, गोपाल कृष्ण गोखले भी थे, ठीक है। ये तीनों थे, यानी ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों इकतालीस का। कुछ प्रश्न ऐसे हैं दोस्तों जो पढ़ करके खुद आप स्वयं उत्तर इसे लगा सकते हैं, ठीक है। प्रथम अकाल आयोग गठित किया गया के अंतर्गत, किसके अंतर्गत दोस्तों प्रथम अकाल आयोग गठित किया गया था? तो बयालीस का ऑप्शन नंबर ए सही है दोस्तों, ठीक है। सर रिचर्ड स्ट्रेची के समय, ठीक है, प्रथम अकाल आयोग गठित किया गया था। प्रश्न नंबर तिरालीस है, poverty and unliberty rule in India किताब किसने लिखी थी? तो यह किताब दोस्तों दादा भाई नौरोजी जी ने लिखी थी। ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न नंबर चौवालीस है, भारत का कौन सा वायसराय साहित्य जगत में ओवेन मैरीथीड के नाम से विख्यात था? तो चौवालीस का दोस्तों ऑप्शन नंबर ए सही था, लॉर्ड लिटन, ठीक है।
प्रश्न नंबर 45 पूछा था, धन निकासी के सिद्धांत का प्रमुख प्रतिपादक कौन था? धन निकासी के सिद्धांत का प्रमुख प्रतिपादक दोस्तों, ठीक है, दादा भाई नौरोजी जी थे। 45 का ऑप्शन नंबर सी सही है इसमें। प्रश्न नंबर 46 है दोस्तों, कांग्रेस के उदारवादी नेताओं का तरीका था, तो तरीका उनका क्या था? तो संवैधानिक विधान, ठीक है, 46 का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर 47 है, गीतांजलि किताब किसके द्वारा लिखी गई? तो गीतांजलि किताब दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा लिखी गई। प्रश्न नंबर 48 पूछा था दोस्तों, किसने 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी? तो सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फूले जी ने की थी। 48 का नम-, ए नंबर सही है, ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न नंबर 49 है, भारत का दूसरा शिवाजी किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भारत का दूसरा शिवाजी, इसमें ऑप्शन नंबर सी सही था, ठीक है, 49 का ऑप्शन नंबर सी बाल गंगाधर तिलक को दूसरा शिवाजी कहा जाता है। प्रश्न नंबर 50 है, गीता रहस्य पुस्तक के लेखक हैं। गीता रहस्य पुस्तक के लेखक लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी थे, ठीक है, 50 का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर 51 पूछा था दोस्तों, किसने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा था? तो दोस्तों यह वेलेंटाइन चिरोल ने कहा था, ठीक है, 51 का ऑप्शन नंबर डी सही है। प्रश्न नंबर 52 पूछा था, महारानी विक्टोरिया को कैसरे हिंद की उपाधि कब प्रदान की गई? तो यह ऑप्शन नंबर ए सही था इसमें 52 का, ठीक है, 1877। प्रश्न नंबर 53 है दोस्तों, बाल गंगाधर तिलक ने द मराठा समाचार पत्र किस भाषा में प्रारंभ किया था? तो यह दोस्तों अंग्रेजी भाषा में प्रारंभ किए थे, ठीक है, 53 का ऑप्शन नंबर सी सही था। प्रश्न नंबर 54 है दोस्तों, गणपति महोत्सव महाराष्ट्र में किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो यह दोस्तों बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा यानी बीजी तिलक के द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है, 54 का ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न नंबर 55 है, केसरी समाचार पत्र के संस्थापक संपादक राष्ट्रीय संघर्ष के दौरान कौन थे? तो इसके संघर्ष के दौरान लोकमान्य तिलक जी थे, ऑप्शन नंबर बी है 55 का। प्रश्न नंबर 56 पूछा था दोस्तों, किस नेता की मौत पर महात्मा गांधी ने कहा कि भारतीय सौरमंडल का एक सितारा डूब गया? यह किसने कहा था? तो दोस्तों यह लाला लाजपत राय की मृत्यु पर गांधी जी ने कहा था, ठीक है।
प्रश्न नंबर संतावन है, संवैधानिक आंदोलन का दूत किसे कहा जाता है? संवैधानिक आंदोलन का दूत गोपाल कृष्ण गोखले जी को कहा जाता है। संतावन का ऑप्शन नंबर डी सही है। प्रश्न नंबर अंठावन है दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधि शामिल हुए? तो कितने प्रतिनिधि शामिल हुए थे? तो 72, ठीक है, अंठावन का ऑप्शन नंबर बी सही था, बहत्तर प्रतिनिधि शामिल हुए थे। प्रश्न नंबर उनसठ है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले ब्रिटिश अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले ब्रिटिश अध्यक्ष जॉर्ज यूले थे। उनसठ का ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रश्न नंबर साठ है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे, ठीक है, साठ का ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न नंबर इकसठ है दोस्तों, आर्य समाज किसने स्थापित किया? आर्य समाज को किसने स्थापित किया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती जी, ठीक है, इकसठ का ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रश्न नंबर बासठ पूछा था दोस्तों, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया था? तो वेदों की ओर लौटो का नारा स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने दिया था। बासठ का ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रश्न नंबर तिरसठ है दोस्तों, कांग्रेस के नरम दल व गरम दल में विभाजन किस सम्मेलन में हुआ था? तो यह दोस्तों 1907 सूरत सम्मेलन में हुआ था, ठीक है, तिरसठ का ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रश्न नंबर चौंसठ है, बी डी सावरकर द्वारा स्थापित गुप्त समिति थी। तो बी डी सावरकर द्वारा गुप्त समिति दोस्तों अभिनव भारत थी। चौंसठ का ऑप्शन नंबर डी सही है। प्रश्न नंबर पैंसठ है, लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन किया। लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का विभाजन कब किया था? तो 1905 में किया था। पैंसठ का ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न नंबर छाछठ है, किस काल को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उदारवादी चरण कहा जाता है? तो किस काल को कहा जाता है? तो जो 1885 से 1905 है दोस्तों, उसको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उदारवादी चरण कहा जाता है। प्रश्न नंबर सड़सठ है, बंगाल में किस दिवस को शोक दिवस के रूप में मनाया गया? तो बंगाल में दोस्तों 16 अक्टूबर 1905 को, ठीक है, शोक दिवस के रूप में मनाया गया। सड़सठ का ऑप्शन नंबर डी सही है। प्रश्न नंबर अड़सठ है दोस्तों, स्वदेशी आंदोलन भारत में कब शुरू हुआ? स्वदेशी आंदोलन भारत में बंगाल विभाजन के विरोध में शुरू हुआ। अड़सठ का ऑप्शन नंबर डी सही है।
प्रश्न नंबर उनहत्तर है, 1906 ईस्वी में मुस्लिम लीग की स्थापना किस स्थान पर हुई? तो यह ढाका में हुई थी, ठीक है। उनहत्तर का ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न नंबर सत्तर है दोस्तों, 1906 में मुस्लिम प्रतिनिधिमंडल ने आगा खां के नेतृत्व में लॉर्ड मिंटो से शिमला में मिलकर निम्नलिखित मांग की। तो क्या मांग किया गया था दोस्तों? तो यह मांगा गया था कि मुस्लिम के लिए प्रत्यक्ष निर्वाचन मंडल, ठीक है। सत्तर का ऑप्शन नंबर ए सही था। प्रश्न नंबर इकहत्तर है दोस्तों, मुस्लिम लीग के संस्थापक कौन थे? तो मुस्लिम लीग के संस्थापक नवाज सलीमुल्लाह खान जी थे। इकहत्तर का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर बहत्तर है, बंगाल विभाजन रद्द किया गया। तो बंगाल विभाजन क्यों रद्द किया गया था? तो कहाँ रद्द किया गया था? तो 1911 दिल्ली दरबार में, ठीक है। बहत्तर का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर तिहत्तर है, भारतीय काउंसिल अधिनियम 1909 द्वारा प्रदान किया गया, क्या प्रदान किया गया था? तो सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, ठीक है। तिहत्तर का ऑप्शन नंबर बी सही है। प्रश्न नंबर चौहत्तर है दोस्तों, निम्नलिखित घटनाओं को उनके कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो उनके कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। मोर्ले मिंटो सुधार यह कब हुआ था दोस्तों? तो मोर्ले मिंटो सुधार 1909 में हुआ था, ठीक है, 1909 में हुआ था। प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत कब हुई थी? तो प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत 1914 में हुई थी। राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण कब हुआ था? तो यह 1911 में हुआ था, ठीक है। लखनऊ समझौता कब हुआ था? तो लखनऊ समझौता 1916 में हुआ था। तो इसके अनुसार उत्तर क्या होना चाहिए दोस्तों? इसके अनुसार उत्तर आपका होना चाहिए, थोड़ा सा वेट करिए, थोड़ा समय दीजिए, मैं बताता हूँ। इसका ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए दोस्तों, ठीक है, एक, तीन, दो और चार, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसमें सही था। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा के रचयिता कौन है? सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा के रचयिता दोस्तों मोहम्मद इकबाल जी हैं। पचहत्तर का ऑप्शन नंबर ए सही है। दोस्तों आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं, ठीक है, इसमें सिक्सटी फाइव क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने थे। आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं कमेंट करके कमेंट बताइएगा। इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, जो भी स्टूडेंट एग्जाम दे चुके हैं या जो अभी बाकी हैं, ठीक है। मिलते हैं अगले क्लास में दोस्तों, तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।